स्टूडेंट्स, ट्रांसपोर्टेशन इंजीनियरिंग टू में आज का टॉपिक है रोड अलाइनमेंट, सड़क का संरेखण। सबसे पहले देख लेते हैं कि सड़क का संरेखण होता क्या है। किसी सड़क की मध्य रेखा की स्थिति जैसे प्लान में दर्शाया गया या प्रस्तुत किया जाता है, उसे सड़क का संरेखण कहते हैं। तो ये रोड अलाइनमेंट जो है वो पोजीशन है सेंटर लाइन की। आपकी जो रोड है उसकी जो सेंटर लाइन है उसकी पोजीशन है जो कि प्लान या मैप में दिखाई जाती है। तो अब रोड अलाइनमेंट जो है वो दो प्रकार से हो सकते हैं, एक हॉरिजॉन्टल और एक वर्टिकल। देखिए, अब जो हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट है उसमें जो मूवमेंट होता है गाड़ियों का वो कुछ इस तरह से होता है, ठीक है। और ये जो पहला डायग्राम मैंने बनाया है उसमें जो टॉप व्यू दिखा रहा है आपको, ठीक है, टॉप व्यू दिखा रहा है किसी रोड का, उसमें जो हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट किया गया है उसका। नेक्स्ट आप समझ सकते हैं कि वर्टिकल अलाइनमेंट क्या होता है। वर्टिकल अलाइनमेंट में जो गाड़ियों का मूवमेंट रहता है वो कुछ दूसरे डायग्राम की तरह ऊपर नीचे होता है, ठीक है। अब जो वर्टिकल वर्टिकल अलाइनमेंट है तो उन सभी में जो भी ढाल या फिर जो भी उतार चढ़ाव आते हैं रोड में, उन सभी को कंसीडर किया जाता है, ठीक है। अब नीचे देख लीजिए जो डायग्राम है उसमें एक रोड है जिसको हॉरिजॉन्टली मतलब टॉप व्यू से अगर देखा जाएगा तो वो इस तरह से दिखेगी, ठीक है। और उसी का अगर क्रॉस सेक्शन लिया जाएगा ए ए डैश और बी डैश और बी का, तो वो कुछ इस तरह से दिखेगा। मतलब ये आप पहला जो है उसमें आपको हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट दिख रहा है, जबकि दूसरे में आपको वर्टिकल अलाइनमेंट दिख रहा है किसी भी रोड का। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि अलाइनमेंट का महत्व क्या है, संरेखण का महत्व क्या है। तो सड़क का संरेखण करना इसलिए आवश्यक है ताकि जो ये सब चीज़ें हैं उनका जो दाम है या खर्च है वो कम से कम रखा जा सके। सबसे पहले तो निर्माण कार्य का खर्च है ना, तो जो भी रोड बनती है उसका उसका जो खर्च आता है वो डिपेंड करेगा कि वो कितनी लंबाई कितनी लंबी है, कितनी चौड़ी है, उसके बीच में कितना पुल आ रहे हैं, पुलिया आ रही हैं या पहाड़ आ रहे हैं ना। तो ये सब डिसाइड करने के लिए पहले तो सही अलाइनमेंट होना चाहिए, ठीक है। तो इन सबसे जो निर्माण का कार्य का खर्च है वो कम होगा। अगर अलाइनमेंट सही होगा तो निर्माण का कार्य का जो खर्च है वो कम से कम आएगा। इसी प्रकार उसका जो मेंटेनेंस है वो भी कम से कम आएगा और उस पर चलने वाले जो वाहन हैं, है ना, उनका जो प्रचालन का खर्च है, जो ऑपरेशन का खर्च है, वह वह भी कम से कम आएगा। इसके साथ ही जो दुर्घटना दर है वह भी कम हो सकती है। मान लीजिए कि आपका आपने अलाइनमेंट बनाया किसी रोड का और आपने उसमें बहुत ज़्यादा कर्व दिए, है ना, बहुत ज़्यादा मोड़ दिए और इसकी वजह से जो उस सड़क पे चलने वाले यात्री हैं उनमें जो दुर्घटना दर है वह बढ़ सकता है। तो अलाइनमेंट का इन सब चीज़ों में बहुत बड़ा महत्व है। आगे आते हैं कि अब इन सब चीज़ों का रिक्वायरमेंट क्या है, मतलब किसी रोड जो है वो किसी दो बिंदुओं को मिलाती है, ठीक है। कोई मान लीजिए एक सिटी है ए और एक सिटी है बी, उसके बीच में आपको रोड बनानी है, ठीक है। तो आपको इन सब चीज़ों की आवश्यकताएँ पड़ेंगी। मतलब ये जो आप रोड बनाने वाले हैं ए और बी के बीच में, तो उसे कम से कम लंबाई की होना चाहिए। दूसरा चीज़, वह सरल होनी चाहिए, मतलब उसमें जितने भी मोड़ आते हैं या उतार चढ़ाव आते हैं वह कम से कम होने चाहिए, ठीक है। तीसरा है वह सुरक्षित होनी चाहिए, मतलब अगर बीच में पहाड़ आ रहा है या फिर कोई आप टनल बना रहे हैं या पुल बना रहे हैं, है ना, सुरंग बना रहे हैं या पुल बना रहे हैं, तो उससे वह सुरक्षित होनी चाहिए। मतलब किसी भी रोड अलाइनमेंट को बनाते वक्त आपको ये ध्यान रखना है कि कम से कम पहाड़ों को पहाड़ों से सुरंग बनाई जाए या फिर कम से कम पुल और पुलियों का निर्माण करना पड़े, जिस जिससे वह सड़क जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा सुरक्षित रहे। इसके साथ ही उसे इकोनॉमिकल भी होना चाहिए, है ना। आप मान लीजिए आपने कोई सड़क बनाई है ए से बी में, अब मान लीजिए बीच में कोई पहाड़ आ रहा है, तो आप इसको इस तरह से देख सकते हैं कि आप एक अलाइनमेंट बनाएँगे जिसमें वह जो सड़क है वह पहाड़ के अंदर से जाएगी, मतलब सुरंग बनेगी और वह उस तरह से अलाइनमेंट होगा उसका। और दूसरा है कि आप पहाड़ को पार करके, मतलब बगल से, पहाड़ के बगल से घूम के बी तक पहुँच रहे हैं, है ना। तो ये दो तरह की दो तरह का अलाइनमेंट आप बना सकते हैं। तो इसमें आपको इन सभी पॉइंट्स को ध्यान में रखना पड़ेगा। तो आप आप देखिए कि मान लीजिए आप किसी पहाड़ के बीच में से सड़क निकाल रहे हैं, तो सबसे पहली बात तो वह सुरक्षित, कम सुरक्षित हो जाएगी, दूसरा कम सरल हो जाएगी और वह ज़्यादा खर्चीली हो जाएगी, है ना।
और लेकिन वो कम लंबाई वाली होगी। अब दूसरा देखते हैं कि अगर आप किसी पहाड़ के बगल से सड़क निकाल रहे हैं ना, घूम के, पहाड़ के से घूम के अगर सड़क निकाल रहे हैं तो उसके लिए आपको, उसके लिए क्या होगा कि पहला तो उसकी जो लंबाई है वो ज़्यादा हो जाएगी, ठीक है। हो सकता है वे सरल हो जाए, ठीक है, लेकिन सेफ़, अब सेफ़ डिपेंड करेगा कि आपका जो पहाड़ है वह वह किस प्रकार का है। मान लीजिए कि कोई भूस्खलन हो गया जिसकी वजह से वह सड़क जो है वो प्रभावित हो गई, है ना। दूसरा चीज़, क्योंकि अब सड़क की लंबाई बढ़ गई है तो उसका जो कॉस्ट है, खर्च है, वो ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आपको इन सभी पॉइंट्स को, इन सभी रिक्वायरमेंट्स को देख के अलाइनमेंट करना पड़ता है। अब देख लेते हैं कि सड़क का संरेखण को प्रभावित करने वाले क्या-क्या तथ्य होते हैं, फैक्टर्स अफेक्टिंग अलाइनमेंट। तो सबसे पहले तो पहले है अपरिहार्य बिंदु, ऑब्लिगेटरी पॉइंट, ऐसे बिंदु जिनको आप, जिनको आप नज़रअंदाज नहीं कर सकते, ठीक है। तो अब संरेखण को यह बिंदु नियंत्रित करते हैं, ठीक है। अब जैसे मैंने आपको पहले एग्जाम्पल दिया था कि मान लीजिए कोई पहाड़ आ गया बीच में, ठीक है। तो अब ये दो प्रकार के हो सकते हैं, या तो आप उन बिंदुओं से संरेखण कर सकते हैं, दूसरा आप उन बिंदुओं से संरेखण नहीं कर सकते हैं। तो जिनसे आप संरेखण कर सकते हैं वह हो सकते हैं कि मान लीजिए कोई छोटा पहाड़ है या टीला है जिसके अंदर से या जिसे काट के आप रोड बना सकते हैं, है ना, या फिर कोई छोटा तालाब है जिससे जिससे आप रोड बना सकते हैं आसानी से, एक छोटी पुलिया दे के या कुछ दे के, ठीक है। तो ये सब बिंदु वैसे हैं जिनसे आप संरेखण कर सकते हैं। अब दूसरे बिंदु आते हैं जिनसे संरेखण आप नहीं कर सकते, कि मान लीजिए कोई मंदिर मस्जिद, बड़ा मंदिर मस्जिद पड़ गया या फिर कोई कब्रिस्तान पड़ गया, है ना। तो इन सब जगहों को आपको छोड़ना पड़ता है और उन, उस जो पूरा एरिया है, जो जगह है, उसको आपको नहीं छेड़ना होता है। तो इसके लिए आप क्या करते हैं, जो अलाइनमेंट है वो दूसरी तरह से डिज़ाइन करेंगे, ठीक है, जो दूसरी तरह से आप निकालेंगे उसका रास्ता, ठीक है। अगला पॉइंट है यातायात। अब जो संरेखण है वो यातायात की दृष्टि से भी अनुकूल होना चाहिए। मान लीजिए आपने कोई रोड बनाई या उसका अलाइनमेंट बनाया और उसमें बहुत सारे मोड़ हैं और बहुत सारे उतार चढ़ाव हैं, तो उससे क्या होगा कि जो भी यात्री उस रोड में यात्रा करेगा तो उससे उसका जो उसको बहुत सारी दिक्कतें हो सकती हैं और उसकी गाड़ियों को भी दिक्कतें हो सकती हैं। इसी के साथ साथ नेक्स्ट पॉइंट है ज्योमेट्रिक डिज़ाइन, ठीक है। अब जब अलाइनमेंट बनाते हैं तो उसमें उस सड़क का ढाल, उस सड़क में जो कर्व्स आने वाले हैं, है ना, और उस सड़क में जो भी दृष्टि दूरी है, उन सब का भी ध्यान रखा जाता है। ठीक है, अब मान लीजिए किसी सड़क में बहुत ज़्यादा ढाल आ रहे हैं या बहुत ज़्यादा कर्व, जैसे मैंने आपको बताया, तो वह भी सही नहीं होता। मतलब आपको अलाइनमेंट उन सबको देख के ही बनाना पड़ता है। इसके बाद इकोनॉमी की बात अपन कर ही चुके हैं कि इकोनॉमी में शुरुआती जो उसका खर्चा आएगा, दूसरा उसका रख रखाव और तीसरा जो उसमें जो वाहन चल रहे हैं, है ना, उनका रख रखाव। तो तीनों खर्चों को आपको ध्यान में रखते हुए ही अलाइनमेंट डिज़ाइन करना होता है। पांचवा पॉइंट है, और भी बहुत सारी चीज़ों को आपको ध्यान में रखना पड़ता है, जैसे कि जल निकासी को, है ना, और जल विज्ञान संबंधी मतलब हाइड्रोलॉजिकल फैक्टर, मान लीजिए वहाँ पे बहुत ज़्यादा बारिश का क्षेत्र है या बहुत कम बारिश का क्षेत्र है, रेतीला रेतीली जगह है, है ना, इन सब चीज़ों को ध्यान में रखना पड़ता है। अगला है राजनीतिक सीमाएँ। मान लीजिए कि इंडिया में आप रोड बना रहे हैं और बीच में कोई दूसरा, या इंडिया की बाउंड्री से आप रोड बना रहे हैं मान लीजिए, और नेपाल पड़ रहा है साइड से, तो आप नेपाल के अंदर तो रोड बनाएँगे नहीं कि आपको सीधी रोड बनानी है तो आप नेपाल के अंदर ले जाएँ, नहीं, आपको रोड को जो है उस तरह से घुमाना पड़ेगा जिस तरह से भारत की सीमाएँ हैं। ठीक है, तो इन सबसे भी जो अलाइनमेंट है, जो संरेखण है, वह डिपेंड करता है। इसके बाद पहाड़ी क्षेत्रों में जो बनने वाली सड़क है उनके लिए कुछ अलग चीज़ें ली जाती हैं, कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें ली जाती हैं, अलग तो नहीं, कुछ ज़्यादा ही चीज़ें ली जाती हैं, जैसे कि पहला है स्थिरता। अब पहाड़ी क्षेत्रों में आपको पता है कि भूस भूस्खलन और भूकंप और इन सब की जो घटनाएँ हैं वो ज़्यादातर होती हैं, तो इसके लिए आपको जो रोड है वो स्थिर रहे वैसा अलाइनमेंट करना होता है। दूसरा, वहाँ पे नॉर्मली बारिश या फिर बर्फ़बारी, इन सब की वजह से भी आपने देखा होगा काफ़ी परेशानियाँ आती हैं, है ना। तो रोड का अलाइनमेंट उस तरह से होना चाहिए कि जो जल निकासी है वह आसानी से हो जाए, मतलब उसमें ज़्यादा खर्च ना हो, आगे जाके आप जब रोड बनाएं तो उसमें ज़्यादा जल निकासी के लिए खर्च ना हो। तीसरा है पहाड़ी सर पहाड़ी सड़कों के ज्यामितीय मानक, मतलब जो ज्योमेट्रिक स्टैंडर्ड्स हैं वो पहाड़ी रोड के लिए अलग हैं, है ना। वो उधर पे आपकी जो ढाल होगी या फिर जो आपके कर्व्स होंगे रोड में, जो मोड़ आएंगे रोड में, उनके जो मानक हैं वो है प्लेन एरिया से अलग हैं, जो अपन आगे आने वाले वीडियोस में पढ़ेंगे। ठीक है, इसके बाद आती है बाध्य लंबाई। एक आपको कोई भी सड़क अलाइनमेंट बनाने के लिए कम से कम लंबाई या ज़्यादा से ज़्यादा लंबाई लेनी पड़ती है, तो उसे ही बाध्य लंबाई कहते हैं। तो पहाड़ी क्षेत्र में क्या होता है कि बहुत सारी चीज़ें एक्स्ट्रा आपको कंसीडर करनी पड़ती हैं अलाइनमेंट के लिए। तो ये था आपका सड़क संरेखण या रोड अलाइनमेंट। Thank you.